दोस्तों, मेरा चैनल का नाम KuchALAG kuchROCHAK है। सर्च कीजिए ये नाम यूट्यूब पर और प्लेलिस्ट में जाकर के रामायण महाभारत पुराण शुरुआत से पढ़ सकते हो, या फिर इस वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पर भी क्लिक करके प्लेलिस्ट में जा सकते हो। आज का चैप्टर है विभीषण का विलाप और श्री राम का उन्हें समझाकर रावण के अंतिम संस्कार करने के लिए आदेश देना। तो पिछले वीडियो पे हमने पढ़ा था राम ने ब्रह्मास्त्र से रावण को मारा, ठीक है। तो पिछले वीडियो आप देख सकते हैं। उसके बाद पराजित हुए भार को भाई को मरकर भूमि में पड़ा देख विभीषण का हृदय शोक के वेग से व्याकुल हो गया और वे विलाप करने लगे, यानी रोने लगे। वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इसको दबा के बेल आइकन ऑल कर लीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए। और कहने लगे, हाँ विख्यात पराक्रमी भाई वीर दशानन, हाँ कार्यकुशल नीतिज्ञ, तुम तो सदा बहुमूल्य बिछौने पर सोया करते थे, आज इस तरह मारे जाकर भूमि पर क्यों पड़े हो? तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कुछ फेक यूट्यूब वीडियोस में या सुना होगा कि रावण का शरीर जो है वो आज भी लंका में किसी जगह पर है। ये एक फेक स्टोरी है, झूठी कहानी है। यहाँ पे रावण का अंतिम संस्कार शरीर का करने के लिए कहा जा रहा है। तो सच्चाई क्या है हम आगे पढ़कर जानेंगे और राम और सीता का पहला मिलन भी देखेंगे। तुम तो सदा बहुमूल्य बिछौने पर सोया करते थे, आज इस तरह मारे जाकर भूमि पर क्यों पड़े हो? हे वीर, तुम्हारी ये बाजूबंद से विभूषित दोनों विशाल भुजाएं निस-, निश्चेष्ट हो, हो गई है। तुम इन्हें फैलाकर क्यों पड़े हो? तुम्हारे माथे का मुकुट जो सूर्य के समान तेजस्वी है, यहाँ फेंका पड़ा है। वीरवर, आज तुम्हारे ऊपर वही संकट आकर पड़ा है जिनके लिए मैंने तुम्हें पहले से ही आगाह कर दिया था, किंतु उस समय काम के मोह में वशीभूत होने के कारण तुम्हें मेरी बात नहीं रुचि थी। अहंकार के कारण ना तो प्रहस्त ने, ना इंद्रजीत ने, ना दूसरे लोगों ने, ना अतिरथी कुंभकर्ण ने, ना अतिकाय ने, ना नरांतक ने और ना स्वयं तुमने ही मेरी बातों को अधिक महत्व दिया था। उसका फल ये सामने आया है। तो दोस्तों, रावण ने विभीषण को निकाला, ये बात भी झूठी है। विभीषण अपने मर्जी से गया था, हालांकि कुछ झगड़ा हुआ था उन दोनों में, ये भी आप प्लेलिस्ट में पिछले वीडियो पे जान सकते हैं। आज शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ इस वीर रावण के धराशायी होने से सुंदर नीति पर चलने वाले लोगों की मर्यादा टूट गई, धर्म का मूर्तिमान विग्रह चला गया, बल के संग्रह का स्थान नष्ट हो गया, सुंदर हाथ चलाने वाले वीरों का सहारा चला गया, सूर्य पृथ्वी पर गिर पड़ा, चंद्रमा अंधेरे में डूब गया, प्रज्वलित आग बुझ गई और सारा उत्साह निरर्थक हो गया। रणभूमि की धूल में राक्षस शिरोमणि रावण के सो जाने से इस लोक का आधार और बल समाप्त हो गया। अब यहाँ क्या शेष रह गया? हाय धैर्य, धैर्य ही जिसके पत्ते थे, हठ ही सुंदर फूल था, तपस्या ही बल और शौर्य ही मूल था। उस राक्षस राज रावण रूपी महान वृक्ष को आज रणभूमि में श्री राघवेंद्र रूपी प्रचंड वायु ने रौंद डाला।
तेज ही जिसके दांत थे, परंपरा ही पृष्ठभाग थी, क्रोध ही नीचे के अंग थे और प्रसाद ही सुंदरदंड था, वो रावण रूपी गंधहस्ती आज इक्ष्वाकुवंशी श्री राम रूपी सिंह के द्वारा शरीर के वितीर्ण कर दिए जाने से सदा के लिए पृथ्वी पर सो गया है। लेकिन यह सब विभीषण के कारण ही हुआ है। सबसे ज़्यादा विभीषण धर्म का साथ दिया, इसलिए पराक्रम और उत्साह जिसकी बढ़ती हुई ज्वालाओं के स्थान थे, निस्साहसी धूम था और महान बल ही प्रताप था, उस राक्षस रावण रूपी प्रतापी अग्नि को इस समय युद्ध स्थल में श्री राम रूपी मेघ ने बुझा दिया। राक्षस सैनिक जिसकी पूंछ कुमुद और सिंह थे, जो शत्रु पर विजय पाने वाला था तथा पराक्रम और उत्साह आदि प्रकट करने में जो वायु के समान था, चपलता रूपी आंख और कान से युक्त वो राक्षस राज रावण रूपी साण महाराज श्री राम रूपी बाघ द्वारा मारा जाकर नष्ट हो गया, जिससे अर्थ निश्चय प्रकट हो रहा था। ऐसे युक्तिसंगत बात कहते हुए शोकमग्न विभीषण ने उस समय भगवान श्री राम से कहा, विभीषण, ये रावण समरांगन में असमर्थ होकर नहीं मारा गया है, इसने प्रचंड पराक्रम किया है, इसका उत्साह बहुत बड़ा हुआ था, इसे मृत्यु से कोई भय नहीं था, ये देवात रणभूमि में धराशायी हुआ है। जो लोग अपने अभ्युदय की इच्छा से क्षत्रिय धर्म में स्थित हो समरांगन में मारे जाते हैं, इस तरह नष्ट होने वाले लोगों के विषय में शोक नहीं करना चाहिए। जिस बुद्धिमान वीर ने इंद्र सहित तीनों लोगों को युद्ध में भयभीत कर रखा था, वही यदि इस समय काल के अधीन हो गया है तो उसके लिए शोक करने का अवसर नहीं है। युद्ध में किसी को सदा विजय ही विजय मिले, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है। वीर पुरुष संग्राम में या तो शत्रु द्वारा मारा जाता है या स्वयं ही शत्रु को मार गिराता है। आज रावण को जो गति प्राप्त हुई है, यह पूर्व काल के महापुरुषों द्वारा चलाई गई बताई गई उत्तम गति है। क्षत्रवृत्ति का आश्रय लेने वाले वीरों के लिए तो ये बड़े आदर की वस्तु है। क्षत्रियवृत्ति से रहने वाला वीर पुरुष यदि युद्ध में मारा गया हो तो वो शोक के योग्य नहीं है। यही शास्त्र का सिद्धांत है। शास्त्र के इस निश्चय पर विचार करके सात्विक बुद्धि का आश्रय ले तुम निश्चिंत हो जाओ और सब और अब आगे जो कुछ कार्य करना हो उसके संबंध में विचार करो। परम पराक्रमी राजकुमार श्री राम के ऐसा कहने पर शोक से संतप्त हुए विभीषण ने अपने आ, उनसे अपने भाई के लिए हितकर बात कही। भगवान, पूर्वकाल में युद्ध के अवसर पर समस्त देवताओं तथा इंद्र ने भी जिसे कभी पीछे नहीं हटाया था, वही रावण आज रणभूमि में आपसे टक्कर लेकर उसी तरह शांत हो गया जैसे समुद्र अपनी तटभूमि तक जाकर शांत हो जाता है। इसने याचकों को दान दिए, भोग भोगे और वित्त का भरण पोषण किया है, धन मित्रों को धन अर्पित किए और शत्रुओं से बैर का बदला लिया। ये रावण अग्निहोत्री महातेजस्वी वेदांत वेत्ता तथा यज्ञ यागादि कर्मों में श्रेष्ठ सूर परम कर्मठ रहा है। अब ये प्रेत भाव को प्राप्त हुआ है, अतः अब मैं ही आपकी कृपा से इसका प्रेत कृत्य करना चाहता हूँ। तो दोस्तों, मरने के बाद लक्ष्मण रावण के पास गया था ज्ञान लेने के लिए। ये भी एक झूठे कहानी है, फेक स्टोरी है, ठीक है।
रावण ब्रह्मास्त्र मारा था, उसके बाद अंतिम संस्कार किया गया। तीर लगने के बाद कोई बात नहीं कर सकता। विभीषण के करुणाजनक वचनों द्वारा अच्छी तरह समझाए जाने पर उदारचित्ता रावण कुमार महात्मा सॉरी राजकुमार महात्मा श्री राम ने उन्हें रावण के लिए स्वर्गादि उत्तम लोकों की प्राप्ति कराने वाला अन्येष्टि कर्म करने की आज्ञा दी। वे बोले, विभीषण, बैर जीवन काल तक ही रहता है, मरने के बाद उस बैर का अंत हो जाता है। अब हमारा प्रयोजन सिद्ध हो चुका है, अतः अब तुम इसका संस्कार करो। इस समय ये जैसे तुम्हारे स्नेह का पात्र है, उसी तरह मेरा भी स्नेह भाजन है। नेक्स्ट चैप्टर, रावण की स्त्रियों का विलाप। पत्नियां नहीं है, स्त्रियां हैं, ठीक है, उनकी अपनी स्त्रियां। उस समय विवाह का रिश्ता बहुत ही कम लोगों में होता था, सब लोग मन से ही पति पत्नी मानते थे, ठीक है। अब मंगलसूत्र, सात फेरे, ये मैंने अब तक नहीं पढ़ा है। खैर जो भी हो, महात्मा श्री रघुनाथ जी के द्वारा रावण के मारे जाने का समाचार सुनकर शोक से व्याकुल हुई राक्षसी अंतपुर में निकल पड़ी। लोगों के बारंबार मना करने पर भी वे धरती की धूल में लौटने लगी थी। उनके केस खुले हुए थे और जिनके बछड़े मर गए हो उन गौ के समान वे शोक से आतुर हो रही थी। राक्षसों के साथ लंका के उत्तर दरवाजे से निकलकर भयंकर युद्धभूमि में प्रवेश करके वे अपने मरे हुए पति को खोजने लगी। हा आर्यपुत्र, हा नाथ की पुकार मचाती हुई वे सबकी सब उस रणभूमि में जहाँ बिना मस्तक के लाशें बिछी हुई थी तथा रक्त की कीच जम गई थी, सब और गिरती पड़ती भटकने लगी। उनके नेत्र से आंसुओं की धारा बह रही थी। वे पति के शोक से बेसुध हो युद्धपति के मारे जाने पर हथनी की तरह करुण क्रंदन कर रही थी। उन्होंने महाकाय, महापराक्रमी और महातेजस्वी रावण को देश देखा जो काले कोयले के ढेर सा पृथ्वी पर मरा पड़ा था। रणभूमि की धूलि में पड़े हुए अपने मृतक पति पर सहसा दृष्टि पड़ते ही वे कटी हुई वन की लताओं के समान उसके अंगों पर गिर पड़ी। उनमें से कई तो बड़े आदर के साथ उसका आलिंगन करके, कोई पैर पकड़कर और कोई गले से लगकर रोने लगी। कोई स्त्री अपनी दोनों भुजाएँ ऊपर उठा पछाड़ खाकर गिरी और धरती पर लौटने लगी और कोई मरे हुए स्वामी का मुख देखकर मूर्छित हो गई। कोई पति का मस्तक गोद में लेकर उसका मुँह निहार निहारती और ओस कणों से कमल की भांति अश्रु बिंदु से पति के मुखार बिंदु को नहलाती हुई रोदन करने लगी। इस तरह अपने पति देवता रावण को धरती पर मारकर गिरा देख वे सबके सब आत्मभाव से उसे पुकारने लगी और शोक के कारण नाना प्रकार से विलाप करने लगी। वे बोले, हाय, जिन्होंने यमराज और इंद्र को भी भयभीत कर रखा था, राजाधिराज कुबेर का पुष्पक विमान छीन लिया था तथा गंधर्व ऋषियों और महामनुष्य देवताओं को भी रणभूमि में भय प्रदान किया था, वही हमारे प्राणनाथ आज इस समरांगण में मारे जाकर सदा के लिए सो गए हैं।
हाय, जो असुरों, देवताओं और नागों से भयभीत नहीं हो, होना जानते थे, उन्हीं को आज मनुष्य से ये भय प्राप्त हुआ है। जिन्हें देवता दानव राक्षस भी नहीं मार सकते थे, वही आज एक पैदल मनुष्य के हाथ से मारे जाकर रणभूमि में सो रहे हैं। जो देवता, असुरों और यक्षों के लिए भी अबद्ध थे, वही किसी निर्बल प्राणी के समान एक मनुष्य के हाथ से मृत्यु मृत्यु को प्राप्त हुए। इस तरह की बातें कहते हुए रावण की वे दुखिनी स्त्रियाँ वहाँ फूट फूट कर रोने लगी तथा दुख से आतुर होकर पुनः बारंबार विलाप करने लगी। वे बोले, प्राणनाथ, आपने सदा हित की बातें बताने वाले सुहृदों की बातें अनसुनी कर दी और अपने मृत्यु के लिए सीता का अपहरण किया। इसका फल ये हुआ कि वे राक्षस मार गिराए गए तथा अपने इस समय अपने को रणभूमि में और हम लोगों को महान दुख के समुद्र में गिरा दिया। आपके प्रिय भाई विभीषण आपको हित की बात बता रहे थे तो भी आपने अपने वध के लिए उन्हें मोहवश कटुवचन सुनाए, उसी का ये फल प्रत्यक्ष दिखाई दिया है। यदि आपने मिथिलेश कुमारी सीता को श्री राम के पास लौटा दिया होता तो जड़मूल सहित हमारा विनाश करने वाला ये महाघोर संकट हम पर न आता। सीता को लौटा देने पर आपके भाई विभीषण का भी मनोरथ सफल हो जाता। श्री राम हमारे मित्र पक्ष में आ जाते, हम सबको विधवा नहीं होना पड़ता और हमारे शत्रु की कामनाएँ पूरी नहीं होती। परंतु आप ऐसे निष्ठुर निकले कि सीता को बलपूर्वक कैद कर लिया और राक्षसों को हम स्त्रियों और आपने आपको तीनों को भी एक साथ नीचे गिरा दिया, विपत्ति में डाल दिया। राक्षस शिरोमणि, आपका स्वेच्छाचार ही हमारे विनाश में विनाश में कारण हुआ है, ऐसी बात नहीं है। आ, आपका स्वेच्छाचार इच्छा से किया गया कारण ही विनाश का कारण है, ऐसी बात नहीं है। देव ही सब कुछ कराता है, देव का मारा हुआ ही मारा जाता है और मरता है। देव मतलब भाग्य, यहाँ पर देव का कहने का मतलब भाग्य ही है। महाबाहु, इस युद्ध में बानरों का, राक्षसों का और आपका भी विनाश देवयोग से ही हुआ है, भाग्य से ही हुआ है। संसार में फल देने के लिए उन्मुख हुए देव के विधान को कोई धन से, कामना से, पराक्रम से, आज्ञा से अथवा शक्ति से भी नहीं पलट सकता। इस प्रकार राक्षसराज की सभी स्त्रियां दुख से पीड़ित हो आंखों में आंसू भरकर दीन भाव से कुर्रे की भांति विलाप करने लगे। मंदोदरी का विलाप और रावण के शरीर का अंतिम संस्कार। उस समय विलाप करते हुए उन राक्षसियों में जो रावण की ज्येष्ठ और प्यारी पत्नी मंदोदरी थी, उसने अचिंत्य कर्म भगवान श्री राम के द्वारा मारे गए अपने पति दशमुख रावण को देखा। राम ने मंदोदरी को आशीर्वाद दिया था कि सदा सौभाग्यवती रहने का या सदा ऐसे पति जीवित रहने का, ये आशीर्वाद भी झूठा है, ऐसा कोई आशीर्वाद नहीं दिया था। पति को उस अवस्था में देखकर वो यहाँ अत्यंत दीन और दुखी हो गई और इस प्रकार विलाप करने लगी, महाराज कुबेर के छोटे भाई महाबाहु राक्षस राज, अब आप क्रोध करते थे जब आप क्रोध करते थे उस समय इंद्र भी आपके सामने खड़े नहीं हो पाते थे, खड़े होने में भय खाते थे। बड़े बड़े ऋषि, यशस्वी गंधर्व और चारण भी आपके डर से चारों दिशा में भाग गए थे। वही आज आप युद्ध में एक मानव मात्र राम से परास्त हो गए। राजन, क्या आपको इससे लज्जा नहीं आती है? राजेश्वर बोलिए तो सही, ये क्या बात है? आपने तीनों लोगों को जीतकर अपने को संपत्तिशाली और पराक्रमी बनाया था। आपके वेग को सह लेना किसी के लिए भी संभव नहीं था। फिर आप जैसे वीर को एक वनवासी मनुष्य ने कैसे मार डाला? आप ऐसे देश में विचरते थे जहाँ मनुष्य की पहुँच नहीं हो सकती थी। आप इच्छानुसार रूप धारण करने में समर्थ थे तो भी युद्ध में राम के हाथ से आपका विनाश हुआ, ये संभव अथवा विश्वास के योग्य नहीं जान पड़ता। युद्ध के मुहाने पर सब ओर से विजय पाने वाले आपकी श्री राम के द्वारा जो पराजय हुई, ये श्री राम का काम है, ऐसा मुझे विश्वास नहीं होता। अथवा साक्षात काल ही अनैतिक माया रचकर आपके विनाश के लिए श्री राम के रूप में यहाँ आ पहुँचे हैं। महाबली वीर, अथवा ये भी संभव है कि साक्षात इंद्र ने आप पर आक्रमण किया हो, परंतु इंद्र की क्या शक्ति है जो युद्ध में वे आपकी और आंख उठाकर भी देख सके, क्योंकि आप महाबली, महापराक्रमी और महातेजस्वी देव शत्रु थे। निश्चय ही ये श्री रामचंद्र जी महान योगी एवं सनातन परमात्मा है। इनका आदि मध्य और अंत नहीं है। ये महान से भी महान, अज्ञानांधकार से परे तथा सबको धारण करने वाले परमेश्वर हैं। क्योंकि श्री राम ने ब्रह्मास्त्र चलाया था और रावण ब्रह्मा के अंश थे, ब्रह्मा के नाती थे, तो वे ब्रह्मास्त्र से ही मार सकते थे। जो अपने हाथ में शंख चक्र और गदा धारण करते हैं, जिनके वक्षस्थल में श्रीवत्स का चिन्ह है, भगवती लक्ष्मी जिनका कभी साथ नहीं छोड़ती, जिन्हें परास्त करना सर्वथा असंभव है तथा जो नित्य स्थिर एवं संपूर्ण लोकों के आदेश्वर है, उन महासत्य पराक्रमी भगवान विष्णु ने ही समस्त लोगों का हित करने की इच्छा से मनुष्य का रूप धारण करके वानर रूप में प्रकट हुए। संपूर्ण देवताओं के साथ आकर राक्षसों सहित आपका वध किया है, क्योंकि आप देवताओं के शत्रु समस्त संसार के लिए भयंकर थे। नाथ, पहले आपने अपनी इंद्रियों को जीत कर ही तीनों लोकों पर विजय पाई थी। उस बैर को याद रखती हुई सी इंद्रियों ने ही अब आपको परास्त किया है। जब मैंने सुना कि जनस्थान में बहुत सारे राक्षसों से घिरे होकर भी आपके भाई खर को श्री राम ने मार डाला है, तभी मुझे विश्वास हो गया कि श्री रामचंद्र जी कोई साधारण मनुष्य नहीं है। जिस लंका नगरी में देवताओं का भी प्रवेश करना कठिन था, वहीं जब हनुमान जी बलपूर्वक घुस आए, उसी समय हम लोग भावी अनिष्ट की आशंका से व्यतीत हो उठी थी। मैंने बारंबार कहा, प्राणनाथ, आपसे रघुनाथ जी बैर विरोध से ना रघुनाथ जी से बैर विरोध ना कीजिए, परंतु आपने मेरी बात नहीं मानी। उसी का आज ये फल मिला है। राक्षस राज, आपने ये ऐश्वर्य का, शरीर का तथा सज्जनों का विनाश करने के लिए ही अकस्मात सीता की कामना की थी।
दुर्मते भगवती सीता अरुंधति और रोहिणी से भी बढ़कर पतिव्रता है। ये वसुधा की भी वसुधा और श्री की भी श्री है। अपने स्वामी के प्रति अनंत अनुराग रखने वाली और सबकी पूजनीय उन सीता देवी का तिरस्कार करके आपने बड़ा अनुचित कार्य किया था। मेरे प्राणनाथ, सर्वांग सुंदरी शुभ मंगला सीता निर्जन वन में निवास करती थी। आप छल से उन्हें दुख में डालकर यहाँ हर लाए। ये आपके लिए बड़े कलंक की बात हुई। मिथिलेश कुमारी के साथ समागम के लिए जो आपके मन में कामना थी उसे तो आप पा ही नहीं सके, उल्टे उन पतिव्रती देवी की तपस्या में जलकर भस्म हो गए। अवश्य ऐसे ही बात हुई है। तमंगी सीता का अपहरण करके करते समय ही आप जलकर राख नहीं हो गए, ये आश्चर्य की बात है। आपकी जिस महिमा से इंद्र और अग्नि आदि संपूर्ण देवता आपसे डरकर डरते थे, उसी ने उस समय आपको दग्ध नहीं होने दिया। प्राण बल्लभ, इसमें कोई संदेह नहीं कि आप आने आपके आ, नहीं कि समय आने पर कर्ता को उसके पाप कर्म का फल अवश्य मिलता है। शुभ कर्म करने वाले को उत्तम फल की प्राप्ति होती है और पापी को पाप का फल दुख भोगना पड़ता है। विभीषण को अपने शुभ कर्मों के कारण भी सुख प्राप्त हुआ है और आपको ऐसा दुख भोगना पड़ा है। आपके घर में सीता देवी से भी अधिक सुंदर रूप वाली दूसरी युवतियाँ मौजूद हैं, परंतु आप काम के वशीभूत हो मोहबस इन इस बात को समझ नहीं पाते थे। मिथिलेश कुमारी सीता ना तो कुल में, ना रूप में, ना दाक्षिण्य आदि गुणों में ही मुझसे बढ़कर है। वे मेरे बराबर भी नहीं है, परंतु आप मोहवश इस बात की ओर नहीं ध्यान देते थे। संसार में कभी किसी भी प्राणी की मृत्यु अकारण नहीं होती। इस नियम के अनुसार मिथिलेश कुमारी सीता आपकी मृत्यु का कारण बन गई। आपने सीता के कारण होने वाली मृत्यु को स्वयं ही दूसरे दूर से बुला लिया। मिथिलेश नंदिनी सीता, आप शोक रहित हो श्री राम के साथ विहार करेंगे, परंतु मेरा पुण्य बहुत थोड़ा था, इसलिए वो जल्दी समाप्त हो गया और मैं शोक के घोर समुद्र में गिर पड़ी। वीर जो मैं विचित्र विचित्र वस्त्राभूषण धारण करके अनुपम शोभा से संपन्न ही हो मन के अनुरूप विमान द्वारा आपके साथ कैलाश, मंदराचल, मेरु पर्वत, चैत्ररथ वन तथा संपूर्ण देवोद्यानों में विहार करती हुई नाना प्रकार के देशों को देखती फिरती थी, वही मैं आज आपका वध हो जाने से समस्त काम भोगों से वंचित हो गई। मैं वही रानी मंदोदरी हूँ, किंतु आज दूसरी स्त्री के समान हो गई। राजाओं की चंचल राजा लक्ष्मी को धिक्कार है। हा राजन, आपका जो सुकुमार मुखमंडल सुंदर भौह मनोरथ त्वचा और ऊँची नासिका से युक्त था, नासिका मतलब नाक, कांति स्वभाव और तेज के द्वारा जो क्रमशः चंद्रमा, सूर्य और कमल को भी लज्जित करता था, किरीट के समूह जिसे जगमग बनाए रखते थे, जिसके अधर तांबे के समान लाल थे, जिसमें दीप्तिमान कुंडल दमकते रहते थे, पान भूमि में नेत्र जिसमें के नेत्र नशे में व्याकुल और चंचल दिखाई देते थे, जो नाना प्रकार के गजरे गजरे धारण करता था, मनोहर और सुंदर था तथा मुस्कुराकर मीठी मीठी बातें किया करते थे, वही आप मुखारबिंद आज शोभा नहीं पा रहे हैं।
शोभा नहीं पा रहा है। प्रभु, वो श्री राम के सहायकों से वितीर्ण हो खून की धाराओं से रंग गया है। इसका मेंदा और मस्तिष्क छिन्न भिन्न हो गया है और रथ की धूलों से इसकी रुखता आ गई है। हाय, मुझ मंदभागिनी ने कभी जिसके विषय में सोचा तक नहीं था, वही मुझ वेदभ्य का दुख महान प्रदान करने वाली अंतिम अवस्था मृत्यु आपको प्राप्त हो गई। दानवराज, मैं मेरे पिता राक्षसराज रावण मेरे पति और इंद्र पर भी विजय प्राप्त करने वाला इंद्रजीत मेरा पुत्र है, ये सोचकर मैं अत्यंत गर्व से भरी रहती थी। मेरी ये दृढ़ धारणा बनी हुई थी कि मेरे रक्षक ऐसे लोग हैं जो द्रव से भरे हुए शत्रु को मत डालने में समर्थ, क्रूर, विख्यात बल और पौरुष संपन्न तथा किसी से भी भयभीत नहीं होने वाले हैं। राक्षस शिरोमणि हो, ऐसा प्रभावशाली तुम आ, लोगों को ये मनुष्य से अज्ञात भय किस प्रकार प्राप्त हुआ, जो चिकने इंद्रनील मणि से मणियों के समान श्याम ऊँचे शैल शिखर के समान विशाल तथा कैयूर अंगद नीलम और मोतियों के हार और फूलों की मालाओं से सुसज्जित होने के कारण अत्यंत प्रकाशमान दिखाई देता था। बिहार स्थलों में अधिक कांतिमान एवं संग्राम भूमि में अतिशय दीप्तिमान प्रतीत होता था और आभूषणों की प्रभा से जिसकी विद्युत माला मंडित मेघ की सी शोभा होती थी, वही आपका शरीर आज अनेक तीखे बाणों से भरे हुए हैं। अतः यद्यपि आज से फिर इसका स्पर्श मेरे लिए दुर्लभ हो जाएगा, तथापि इन बाणों के कारण मैं इनका आलिंगन नहीं कर पाती हूँ। राजन, जैसे शाही की ढेर कांटों से भरी होती है, उसी प्रकार आपके शरीर में इतने बाण लगे हैं कि कहीं एक अंगुल भी जगह नहीं रह गई है। वे सभी बाण मर्म स्थानों में धंस गए हैं और उनसे शरीर का स्नायुबंधन छिन्न भिन्न हो गया है। इस अवस्था में पृथ्वी पर पड़ा हुआ आपका वो श्याम शरीर जिस पर रक्त की वरुण छटा छा रही है, वज्र की मार से चूर चूर होकर बिखरे हुए पर्वत के समान जान पड़ता है। नाथ, वो स्वप्न है या सत्य? हाय, आप श्री राम के हाथ से कैसे मारे गए? आप तो मृत्यु को भी मृत्यु का भी मृत्यु थे, फिर स्वयं ही मृत्यु के अधीन कैसे हो गए? आपने तीनों लोगों की संपत्ति का उपभोग किया और त्रिलोकों की प्राणियों को महान उद्वेग में डाल दिया था। आप लोकपालों पर भी विजय पा चुके थे। आपने क्या आपने कैलाश पर्वत के साथ ही भगवान शंकर को भी उठा लिया था तथा बड़े बड़े अभिमानी वीरों को युद्ध में बंदी बनाकर अपने पराक्रम को प्रकट किया था। आपने समस्त संसार को शोभ में डाला। मतलब जहाँ पे भगवान शंकर बैठे हुए थे, उस कैलाश पर्वत को भी रावण ने उठा लिया था अपने बल से, यही कहा जा रहा है। अपने समस्त संसार को शोभ में डाला, साधु पुरुषों की हिंसा की और शत्रु के समीप बलपूर्वक अहंकार पूर्ण बातें कही। भयानक पराक्रम करने वाले विपक्षियों को मारकर अपने पक्ष के लोगों और सेवकों की रक्षा की। दानवों के सरदारों और हजारों यक्षों को भी मौत के घाट उतारा। आपने समरांगन में निवात कवच नामक दानवों का भी दमन किया। बहुत से यज्ञ नष्ट कर डाले और आत्मीयजनों की सदा ही रक्षा की। निवातक कवच को रावण ने पराजित किया था और महाभारत के अर्जुन ने भी पराजित किया था। आप धर्म की व्यवस्था को तोड़ने वाले तथा संग्राम में माया की सृष्टि करने वाले थे, देवताओं, असुरों और मनुष्यों की कन्याओं को इधर उधर से हर लाए थे। आप शत्रु की स्त्रियों को शोक प्रदान करने वाले सज्जनों के नेता, लंकापुरी के रक्षक, भयानक कर्म करने वाले तथा हम सब लोगों को कामभोग का सुख देने वाले थे। ऐसे प्रभावशाली तथा रथियों में श्रेष्ठ अपने प्रियतम पति को श्री रामचंद्र जी के द्वारा धराशायी किया गया देखकर भी जो मैं अब तक इस शरीर को धारण कर रही हूँ, प्रियतम के मारे जाने पर भी जी रही हूँ, ये मेरी पाषाण हृदयता का परिचायक है। विभीषण, रावण और कुंभकर्ण ये भगवान ब्रह्मा के नाती थे, फैमिली के अंश थे। राक्षस राज, आप तो बहुमूल्य पलंगों पर शयन करते थे, फिर यहाँ धरती पर धूलि में लिपटे हुए क्यों सो रहे हैं? जब लक्ष्मण ने युद्ध में मेरे बेटे इंद्रजीत को मारा था, उस समय मुझे गहरा आघात पहुँचा था और आज आपका वध होने से तो मैं मारी ही डाली गई। अब मैं बंधु से हीन, आप जैसे स्वामी से रहित तथा काम भोगों से वंचित होकर अनंत वर्षों तक शोक में ही डूबी रहूँगी। राजन, आज आप जिस अत्यंत दुर्गम एवं विशाल मार्ग पर गए हैं, वही मुझ दुखिया को भी ले चलिए, मैं आपके बिना जीवित नहीं रह सकूँगी। हाय, मुझ असह्य को यहीं छोड़कर आप क्यों अन्यत्र चले जाना चाहते हैं? मैं दीन अभागिनी होकर आपके लिए रो रही हूँ, आप मुझसे बोलते क्यों नहीं? प्रभु, आज मेरे मुख पर घूंघट नहीं है, मैं नगर द्वार से पैदल ही चलकर यहाँ आई हूँ। इस दशा में मुझे देखकर आप क्रोध क्यों नहीं करते हैं? आप अपनी स्त्रियों से बड़ा प्रेम रखते थे, आज आपकी सभी स्त्रियाँ लाज छोड़कर सदा पर्दा हटाकर बाहर निकल आई हैं, इन्हें देखकर आपको क्रोध क्यों नहीं होता? तो रावण अपनी स्त्रियों को घर पर ही रखता था, बाहर नहीं नहीं निकलने देता था, इसी से पता चलता है। नाथ, आपकी क्रीड़ा सचरी यह मंदोदरी आज अनाथ होकर विलाप कर रही है, आप इसे आश्वासन क्यों नहीं देते अथवा अधिक आदर क्यों नहीं करते? राजन, आपने बहुत सी कुल कुलान्याओं को जो गुरुजनों की सेवा में लगी रहती रहने वाली धर्मपरायण तथा पतिव्रत थी, विधवा बनाया और उनका अपमान किया था। अतः उस समय उन्हें शोक से संतप्त होकर आपको शाप दे दिया था। उसी का फल यह है कि आपको शत्रु और मित्रों के अधीन होना पड़ा है। महाराज, पतिव्रता के आंसू इस पृथ्वी पर व्यर्थ नहीं गिरते, इस कहावत को आपके ऊपर ठीक ठीक घटी है। राजन, आप तो अपने तेज से तीनों लोगों को आक्रांत करके अपने को शूरवीर मानते थे, फिर भी पराई स्त्री को चुराने का ये नीच काम आपने किया है। माया में मृग के बहाने पर श्री राम को आश्रम से दूर हटाया और लक्ष्मण को भी अलग किया। उसके बाद आप श्री राम पत्नी सीता को चुराकर यहाँ ले आए। ये कितनी बड़ी कायरता है। युद्ध में कभी आपने कायरता नहीं दिखाई है, ये मुझे याद है, परंतु भाग्य के फेर से उस दिन सीता का हरण करते समय निश्चय ही आप में कायरता आ गई थी जो आपके निकट विनाश की सूचना दे रही थी।
माँ बहू मेरे देवर विभीषण सत्यवादी भूत और भविष्य के ज्ञाता तथा वर्तमान को भी समझने में कुशल है। उन्होंने हर कर लाई हुई मिथिलेश कुमारी सीता को देखकर मन ही मन कुछ विचार किया और अंत में लंबी सांस छोड़कर कहा, प्रधान प्रधान राक्षसों के विनाश का समय उपस्थित हो गया है। उनकी ये बात ठीक निकली। काम और क्रोध से उत्पन्न आपके आसक्ति विषयक दोष के कारण ये सारा ऐश्वर्य नष्ट हो गया और जड़मूल का नाश करने वाला ये महान अनर्थ प्राप्त हुआ। आज आपने समस्त राक्षस कुल को अनाथ कर दिया। आप अपने बल और पुरुषार्थ के लिए विख्यात थे, अतः आपके लिए शोक करना मेरे लिए उचित नहीं है। तथापि स्त्री स्वभाव के कारण मेरे हृदय में दीनता आ गई है। आप अपना पुण्य और पाप साथ लेकर अपनी वीरोचित गति को प्राप्त हुए हैं। आपके विनाश से मैं महान दुख में पड़ गई हूँ, इसलिए बारंबार आप अपने लिए शोक कर रही हूँ। महाराज दशानन हित चाहने वाले सुहृद और बंधुओं ने जो आपसे संपूर्ण हित की बात कही थी, उन्हें आपने अनसुनी कर दिया। विभीषण का कथन भी युक्ति और प्रयोजन से पूर्ण था, विधिपूर्वक आपके सामने प्रस्तुत किया गया। वो कल्याणकारी तो था ही, बहुत ही सौभाग्य भाषा से कहा गया था, किंतु उस युक्तियुक्त बात को भी आपने नहीं माना। आप अपने बल के घमंड में मतवाले हो गए थे, अतः मारीच कुंभकर्ण तथा मेरे पिता की कही हुई बात भी आपने नहीं मानी, उसी का ये फल आपको प्राप्त हुआ है। प्राणनाथ, आपका नील मेघ के समान श्याम वर्ण है। आप शरीर पर पीत वस्त्र और बाहों में सुंदर बाजूबंद धारण करने वाले हैं। आप खून से लथपथ हो अपने शरीर को सब और छितरा कर क्यों सो रहे हैं? मैं शोक से पीड़ित हो रही हूँ और आप गहरी नींद में सोए हुए पुरुष की बातें मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं? ऐसा क्यों हो रहा है? मैं महान पराक्रमी, युद्ध कुशल और समरभूमि में पीछे न हटने वाले सुमाली नामक राक्षस की नतनी हूँ। आप मुझसे बोलते क्यों नहीं है? राक्षसराज उठिए उठिए। श्री राम के द्वारा आपका न्यूनतम पराभव किया गया है तो भी आप सो कैसे रहे हैं? आज ही ये सूर्य की किरणें लंका में निर्भय होकर प्रविष्ट हुई हैं। वीरवर, आप समरभूमि में जिस सूर्य तुल्य तेजस्वी परिघ के द्वारा शत्रु का संहार किया करते थे, वज्रधारी इंद्र के वज्र की भांति जो सदा आपके द्वारा पूजित हुआ था, रणभूमि में बहुसंख्यक शत्रु के प्राण निकलने वाला था और जिसे सोने की जाली से विभूषित किया गया था, आपका वो परिघ श्री राम के बाणों से सहस्त्र टुकड़ों में विभक्त होकर इधर उधर बिखरा पड़ा है। प्राणनाथ, आप अपनी प्यारी पत्नी की भांति प्यारी पत्नी की भांति रणभूमि का आलिंगन करके क्यों सो रहे हैं और किस कारण से मुझे अप्रिय सी मानकर मुझसे बोलना तक नहीं चाहते हैं? आपकी मृत्यु हो जाने पर भी मेरे शोक पीड़ित हृदय के हजारों टुकड़े नहीं हो जाते, अतः मुझे पाषाण हृदय नारी को धिक्कार है। इस प्रकार विलाप करते हुए मंदोदरी के आंसू में नेत्रों में आंसू भर आए। उसका हृदय स्नेह से द्रवीभूत हो रहा था। वो रोती रोती सहसा मूर्छित हो गई और उसी अवस्था में रावण की छाती पर गिर पड़ी। रावण के वक्षस्थल पर मंदोदरी की वैसी शोभा हो रही थी जैसे संध्या की लाली से रंगे हुए बादल में दीप्तिमयी विद्युत चमक रही हो। उसकी सो, सोती भी शोक से अत्यंत आतुर हो रही थी। उन्होंने उसे उस अवस्था में देखकर उठाया और स्वयं भी रोते रोते ज़ोर ज़ोर से विलाप करते हुए मंदोदरी को धीरज बंधाया। वे बोली, महारानी, क्या आप नहीं जानती कि संसार का स्वरूप अस्थिर है? दशा बदल जाने पर राजाओं की लक्ष्मी स्थिर नहीं रहती। उनके ऐसा कहने पर मंदोदरी फूट फूट कर रोने लगी। उस समय उसके दोनों स्तन और उज्जवल मुख आंसुओं से नहा उठे थे। इसी समय श्री रामचंद्र जी ने विभीषण से कहा, इन स्त्रियों को धैर्य बंधाओ और अपने भाई का दाह संस्कार करो। ये सुनकर बुद्धिमान विभीषण ने श्री राम के अभिप्राय को जानने के उद्देश्य से बुद्धि से सोच विचार कर उनसे ये धर्म और अर्थ से युक्त विनयपूर्ण तथा हितकर बात कही। भगवान, जिसने धर्म और सदाचार का त्याग दिया था, जो क्रूर, निर्दयी, असत्यवादी और पराई स्त्री का स्पर्श करने वाला था, उसका दाह संस्कार करना मैं उचित नहीं समझता हूँ। सबके अहित में संलग्न रहने वाला ये रावण भाई के रूप में मेरा शत्रु था, तथापि ज्येष्ठ होने से गुरुजनोचित गौरव के कारण वो मेरा पूज्य था। तो विभीषण रावण से नफरत करता था, इस बात से पता चलता है। तथापि वो मुझसे सत्कार पाने योग्य नहीं है। श्री राम मेरी ये बात सुनकर संसार में मनुष्य मुझे क्रूर अवश्य कहेंगे, परंतु जब रावण के दुर्भोगों को भी सुनेंगे, दुर्गुणों को भी सुनेंगे, तब सब लोग मेरे इस विचार को उचित ही बताएँगे। तो दोस्तों, अधर्म के पक्ष में अगर उनके परिवार ही साथ छोड़ दे, अधर्म का विरोध करने लगे, तब धर्म की जीत होगी, जैसे विभीषण ने किया। ये सुनकर धर्मात्मा में श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी बड़े प्रसन्न हुए। वे बातचीत करने में प्रवीण थे, अतः बातों का अभिप्राय समझने वाले विभीषण से इस प्रकार बोले, राक्षस राज, तुम्हें मुझे तुम्हारा भी प्रिय करना है, क्योंकि तुम्हारे ही प्रभाव से मैं जीत मेरी जीत हुई है। अवश्य ही मुझे तुमसे उचित बात कहनी चाहिए। अतः सुनो, ये निशाचर भले ही अधर्मी और असत्यवादी रहा हो, परंतु संग्राम में सदा ही तेजस्वी, बलवान और सूरवीर रहा है। सुना जाता है इंद्र आदि देवता भी इसे परास्त नहीं कर सकते थे। समस्त लोगों को रुलाने वाले रावण बल विक्रम से संपन्न और महातेजस्वी था। बैर मरने तक ही रहता है, मरने के बाद उसका अंत हो जाता है। अब हमारा प्रयोजन भी सिद्ध हो चुका है। अतः इस समय जैसे ये तुम्हारा भाई है, वैसे ही मेरा भी है, इसलिए इसका अंतिम संस्कार दाह संस्कार करो। माँ बाहु, धर्म के अनुसार रावण तुम्हारी ओर से शीघ्र ही विधिपूर्वक दाह संस्कार प्राप्त होने योग्य है। ऐसा करने से तुम यश के भागी होगे। श्री रामचंद्र जी के इस वचन को सुनकर विभीषण युद्ध में मारे गए अपने भाई रावण के दाह संस्कार की शीघ्रतापूर्वक तैयारी करने लगे। राक्षसराज विभीषण के लंकापुरी में प्रवेश करके रावण के अग्निहोत्र को शीघ्र ही विधिपूर्वक समाप्त किया। इसके बाद सटक लकड़ी, अग्निहोत्र की अग्नियाँ, यज्ञ कराने वाले पुरोहित, चंदन काष्ठ, अन्य विविध प्रकार की लकड़ियाँ, सुगंधित अगर अन्यान्य सुंदर गंधयुक्त पदार्थ, मणि, मोती और मूँगा, इन सब वस्तुओं को उन्होंने एकत्र किया। फिर दो ही घड़ी में राक्षसों से घिरे हुए वे शीघ्र वहाँ चले आए। तदनंतर माल्यवान के साथ मिलकर उन्होंने दाह संस्कार की तैयारी का सारा कार्य पूर्ण किया। भांति भांति के वाद्यघोषों द्वारा स्तुति करने वाले मागधों ने जिसका अभिनंदन किया, ऐसा राक्षस राज रावण की उस सबको रेशमी वस्त्र से ढककर उसे सोने के दिव्य विमान में रखने के पश्चात राक्षस जातीय ब्राह्मण वहाँ नेत्र से आँसू बहाते हुए खड़े हो गए। उस शिविर को विचित्र पताकाओं और फूलों से सजाया गया था, जिससे वह विचित्र शोभा धारण करती थी। विभीषण आदि राक्षस उसे कंधे पर उठाकर तथा अन्य सब लोग हाथ में सूखे काट लिए दक्षिण दिशा में शमशान भूमि की ओर चले। तो दोस्तों, ऐसा कहीं नहीं लिखा गया है कि रावण इंसानों का मांस खाता था, ठीक है। भेड़ बकरी ये सब का मांस रक्त रखा गया था, ऐसा हनुमान जी ने देखा था जब वो लंका पहुँचे थे। चतुर्वेदी और याचकों द्वारा ढोई जाती हुई त्रिविध अग्नियाँ प्रज्वलित हो उठी और राक्षसों में ब्राह्मण भी हुआ करते थे। अब जो जो अंतिम संस्कार कर रहे हैं, तो रावण वही शमशान भूमि में लेके गए रावण के सबको। वे सब कुंड में रखी हुई थी और पुरोहितगण उन्हें लेकर सबके आगे आगे चल रहे थे। अंतपुर की सारी स्त्रियाँ रोती हुई तुरंत ही सबके पीछे पीछे चल रही थी। वे सब लड़खड़ाती चल रही थी। आगे जाकर रावण के विमान को एक पवित्र स्थान में रखकर अत्यंत दुखी विभीषण आदि राक्षसों ने मलय चंदन काष्ठ उसीर और अन्य प्रकार के चंदनों द्वारा वेदोक्त विधि से चिता बनाई और उसके ऊपर रंकु नामक मृग का चर्म बिछाया। उसके ऊपर राक्षसराज के शव को सुलाकर उन्होंने उत्तम विधि से उसका दाह संस्कार किया। उन्होंने चिता के दक्षिण पूर्व में वेदी बनाकर उस पर यथास्थान अग्नि को स्थापित किया था। फिर दही मिश्रित घी से भरी हुई सुधा रावण के कंधे पर रखी। इसके बाद पैरों पर सटक और जांघों पर उल्लूखल रखा तथा काष्ठ के सभी पात्र, अरणी, उत्तरारणी और मूसल आदि को भी यथास्थान रख दिया। पूर्वोक्त विधि और महर्षियों द्वारा रचित कल्पसूत्रों में बताई गई प्रणाली से वहाँ सारा कार्य हुआ। राक्षसों ने राक्षस की रीति के अनुसार मेध्य पशु का हनन करने वाले राजा रावण की चिता पर फैलाए हुए मृग चर्मों को घी से तर कर दिया। फिर रावण के शव को चंदन और फूलों से अलंकृत करके वे राक्षस मन ही मन दुख का अनुभव करने लगे। फिर विभीषण के साथ अन्य राक्षसों ने भी चिता पर नाना प्रकार के वस्त्र और लावा लावा बिखरे। लावा जो आग की बनी हुई होती है, उस समय उनके मुख पर आंसुओं की धारा बह चली। तदनंतर विभीषण ने चिता में विधिपूर्वक विधि के अनुसार आग लगाई। उसके बाद स्नान करके भीगे वस्त्र पहने हुए उन्होंने तिल, कुशल और जल के द्वारा विधिवत रावण को जलांजलि दी। तत्पश्चात रावण की स्त्रियों को बारंबार सांत्वना देकर उनसे घर चलने के लिए अनुनय विनय की महलों में चलो। ये विभीषण का आदेश सुनकर वे सारी स्त्रियाँ नगर में चली गई। स्त्रियों के पुरी में प्रवेश कर जाने पर राक्षसराज विभीषण श्री रामचंद्र जी के पास आकर विनीत भाव से खड़े हो गए। श्री राम भी लक्ष्मण, सुग्रीव तथा समस्त सेना के साथ शत्रु का वध करके बहुत प्रसन्न थे। ठीक उसी तरह जैसे वज्रधारी इंद्र वृत्रासुर को मारकर प्रसन्नता का अनुभव करते थे। तदनंतर इंद्र के दिए हुए धनुष बाण और विशाल कवच को त्याग कर तथा शत्रु का दमन कर देने के कारण रोष को भी छोड़कर शत्रुसूदन श्री राम ने शांत भाव धारण किया। नेक्स्ट चैप्टर हम अगले वीडियो पे पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो गया।